Hello, welcome to Flavour Coaster. मैं हूँ गीता। आज हम एक सलाद बना रहे हैं जो है MEXICAN SALAD. ये बहुत ही इजी है और लेकिन बहुत ही टेस्टी होता है। आप इसको ज़रूर एक बार ट्राई करके देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं फिर बनाना।
इसके लिए ये मैं 1 कप मैक्रोनी ले रही हूँ, ये वाले, इसको हम पहले बॉईल कर लेंगे। और थोड़ा सा कैप्सिकम और गाजर चाहिए होगा इसके लिए, वो भी हम छोटे छोटे काट लेंगे। कैरेट को हमको बॉईल करना है तो पास्ता के साथ ही इसको हम डाल देंगे। पानी हमने बॉईल करने के लिए रख दिया था। अब इसमें मैं थोड़ा सा Salt डाल दूँगी और ये जो मैक्रोनी है वो डाल देते हैं और Carrots को भी इसी के साथ डाल देते हैं। मैक्रोनी जब तक बॉईल होती है तब तक हम इसको भी छोटा छोटा काट देते हैं। 1 कप हमने मैक्रोनी लिया था तो अकॉर्डिंगली सब आधा आधा कप ही लेंगे। कैप्सिकम आधा कप, आधा कप Carrots, आधा कप Pineapple, आधा कप मटर, ये सब आधा हाफ हाफ कप ही लेंगे। इसको भी छोटा छोटा ही काटना है, बड़ा बड़ा नहीं काटना है। इसके लिए हमें थोड़ा लेटस भी चाहिए होगा। इस लेटस को हम ऐसे पत्ते निकाल देंगे ऐसे ऊपर से। और लेटस को काटना नहीं है आपको, चाकू से नहीं काटना है, हाथ से ही उसके छोटे छोटे टुकड़े करेंगे। ये ऊपर का पतला सा है, मैं निकाल देती हूँ। इसको हम हाथ से ही छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे, जितने आपको साइज़ के चाहिए उतने छोटे छोटे टुकड़े, और जितना क्वांटिटी आपको चाहिए आप अकॉर्डिंगली डाल सकते हैं। मैक्रोनी हमारी हो चुकी है, अराउंड 10 मिनट्स लगे। जब भी आप मैक्रोनी को बॉईल करते हैं तो ये जो जैसे ही ऊपर आने लगेगी ना तो आपको समझ लेना है कि आपकी मैक्रोनी बॉईल हो चुकी है। देखिए पहले वो सब नीचे ही हो गई थी, लेकिन जैसे ही वो बॉईल हो जाती है तो वो लाइट हो जाती है, ऊपर आ जाती है। ये दोनों हमारे बॉईल हो चुके हैं। अब इसको स्ट्रेन कर लेते हैं। इसके लिए हमें एक ड्रेसिंग बनानी होगी। तो मैं इसमें अराउंड 3/4 cup, half to 3/4 cup आप ले सकते हैं, जितनी भी आपको ज़रूरत हो। टेस्ट के हिसाब से आप ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो 3/4 कप मैंने इसमें दही ले लिया है। फिर लेमन जूस अराउंड 1 टेबलस्पून जितना मैं डाल रही हूँ, 2 टेबलस्पून जितना हनी, Salt टेस्ट के हिसाब से, और पेपर। पेपर मैं वाइट ही डाल रही हूँ इसमें, आपको चाहिए तो आप ब्लैक पेपर भी यूज़ कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको आप बनाएं तो फिर आप एक बार टेस्ट करके देखिए, अगर आपको लेमन या हनी ज़्यादा चाहिए तो आप ऐड कर सकते हैं उसमें।
अब हम सब मिक्स कर लेते हैं। पहले मैं डाल रही हूँ पास्ता। मैक्रोनी जो हमारी बॉईल हो चुकी है इसको हम ठंडा कर लिया मैंने। अगर आपको इसका कुकिंग प्रोसेस रोकना हो कभी तो आप इसमें ठंडा पानी डाल के रखेंगे तो ज़्यादा ओवर कुक नहीं हो जाएगी। ये हमारा पाइनएप्पल है, हाफ कप जितना, इसको मैंने छोटा छोटा टुकड़ा काट दिया। फ्रेश है, आप उसको जो टिन वाला आता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। कैप्सिकम, ये हाफ कप बॉईल मैंने पीस ले लिया है। ये हमारा लेटस और ये हमारा ड्रेसिंग। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक बार आप टेस्ट करके देखिए, अगर आपको ज़्यादा वो ड्रेसिंग बनानी हो तो आप उसमें और थोड़ा सा कर्ड ऐड कर सकते हैं। इसमें आपको लेमन की क्वांटिटी पे ध्यान रखना है। अगर आपकी जो दही है वो थोड़ी सी खट्टी है तो लेमन आप अकॉर्डिंगली थोड़ा सा कम ही डालिए, तो बहुत खट्टा हो जाएगा। अगर फ्रेश वाली दही है तो फिर आप थोड़ा सा यूज़ कर सकते हैं। ये हमारा रेडी हो गया है, अब इसे सर्व कर लेते हैं। इसको सर्व करने के लिए मैंने Lettuce Leaves रख दी है नीचे और उसके ऊपर ये हम डाल देंगे। इसके ऊपर थोड़ा सा हम पेपर स्प्रिंकल कर लेंगे। और ये जो पाइनएप्पल के एक स्लाइस था उसको मैंने छोटा छोटा कर दिया है, उसको हम ऐसे लगा देंगे जैसे आपको पसंद हो, just to give it a look. ये हमारा डिलीशियस सिंपल सैलड रेडी है। ये MEXICAN SALAD आप ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ज़रूर पसंद आएगा। बहुत इजी है लेकिन बहुत टेस्टी भी है। Okay, bye, take care, have a good day, enjoy.